Hello guys, welcome back to our YouTube channel Padhai Guruji. हम लोगों ने काफ़ी दिनों से कोई वीडियो नहीं बनाया, इसीलिए हम लोगों ने सोचा कि एक ऐसा वीडियो बनाया जाए जो हमारे चैनल का सबसे शानदार वीडियो हो। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, ये वीडियो एक एक्सपेरिमेंट वीडियो होने वाला है जिसमें हम लोगों ने कई सारे सॉल्यूशंस में से ELECTRICITY को पास करवाया है। So let's begin.
ये देखिए यहाँ पे चार्जर है और देखिए यहाँ पे हमने एलईडी बल्ब लिया है और इसका इस वक्त इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा है। ये देखिए सबसे ज़्यादा प्रकाश अभी कर रही है। ये देखिए गाइस, देखिए अब हम यहाँ पे लेते हैं एक DISTILLED WATER। तो अब हम चल के देखते हैं क्या ये इसमें ELECTRICITY पास करेगा, और करेगा तो क्या इसका इंटेंसिटी वही रहेगा या फिर दूसरा होगा। तो चलिए गाइस अब हम देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। देखिए ये देखिए यहाँ पे क्या आप देख रहे हैं, यहाँ पर लाइट का इंटेंसिटी कितना कम हो चुका है। ये देखिए, ये देखिए इसका, ये हाथों पर आप साफ-साफ देख सकते हैं ये कितना इसका कम इंटेंसिटी हो चुका है। फ्रेंड्स, आपको तो पता ही होगा कि जो DISTILLED WATER होता है वो डी आयोनाइज्ड वाटर होता है, मतलब जिसमें ELECTRICITY कंडक्ट नहीं हो पाता है। लेकिन जो हमारे यहाँ पे एलईडी बल्ब है वो रस्टेड है और जो हमारा कंटेनर है वो इम्प्योर हो चुका है, जिस कारण ये हल्के मात्रा में ELECTRICITY कंडक्ट कर रहा है। गाइस अब हमने यहाँ पे लिया है NaCl का सॉल्यूशन और देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। यहाँ पे देख सकते हैं इसका इंटेंसिटी काफ़ी ज़्यादा है, देख सकते हैं यहाँ पे DISTILLED WATER के मुकाबले यहाँ पे इसका काफ़ी ज़्यादा इंटेंसिटी है। फ्रेंड्स, ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जो NaCl का सॉल्यूशन होता है वो आयोनिक होता है, जिसमें Na प्लस और Cl माइनस दो आयन होते हैं और ये दोनों ELECTRICITY को कंडक्ट करने में हेल्प करते हैं। इस अब हमने लिया है यहाँ पे पानी और देखते हैं क्या होता है, क्या इसका इंटेंसिटी DISTILLED WATER से कम होगा या फिर ज़्यादा होगा। क्या आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका इंटेंसिटी DISTILLED WATER से तो ज़्यादा है, पर NaCl सॉल्यूशन से बहुत ही कम है। देखिए यहाँ पे आप। तो गाइज़ इस एक्सपेरिमेंट में हमने देखा कि सबसे ज़्यादा ELECTRICITY पास NaCl सॉल्यूशन में होता है और उससे कम वाटर में और सबसे कम DISTILLED WATER में होता है।
Thanks for watching this video guys. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल Padhai Guruji को सब्सक्राइब कर बेल वाला आइकन जरूर प्रेस करें।